Madagascar द्वीप धरती पर सबसे अनोखे पारिस्थितिक तंत्रों में से एक है। ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा द्वीप है। लगभग 3000 मील की तटरेखा में फैला ये द्वीप अनोखे जीव जंतुओं से भरा है। आइए आपको मिलवाते हैं Madagascar के कुछ अनोखे जीवों से, जिन्हें आप शायद पहली बार देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप भी जानवरों से प्यार करते हैं तो इस video को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। Fossa. Fossa Madagascar का सबसे बड़ा मांसाहारी स्तनपायी है। इन्हें किंग ऑफ Madagascar या Killer of medagascar के नाम से भी जाना जाता है। ये मायावी प्राणी पेड़ों पर चढ़ने में अपनी चपलता दिखाता है। ये जमीन और पेड़ों दोनों पर तेजी से चलने की क्षमता के लिए जाना जाता है। इसके अलावा इनकी सूंघने और देखने की क्षमता अद्भुत होती है। इन सब खूबियों के कारण ये एक कुशल शिकारी है। ये मुख्य रूप से लीमर, छोटे स्तनधारियों और पक्षियों का शिकार करता है। शिकार करने के लिए Fossa अपने खतरनाक पंजे और शक्तिशाली जबड़े का इस्तेमाल करता है। हालांकि Fossa एक शर्मीला जानवर है, लेकिन जब इन्हें खुद के लिए या इनके आवास के लिए खतरा महसूस होता है तो ये बहुत वाइल्ड हो जाते हैं और तब ये इंसानों के लिए भी खतरा बन जाते हैं। Fossa उल्लेखनीय और अद्वितीय जानवर है जो Madagascar के पारिस्थितिक तंत्र का एक अभिन्न अंग है। Striped civet. ये ना ही तो बिल्ली है और ना ही नेवला। ये Madagascar के जंगल का एक और उल्लेखनीय मांसाहारी स्तनपायी है जो कुछ हद तक बिल्ली की तरह दिखाई देता है। ये आकार में Fossa की तुलना में छोटा होता है। Striped Civet की पहचान इसकी विशिष्ट काली और सफेद धारियों से होती है जो इनके पूरे शरीर पर और लंबी लहराती पूंछ पर भी होती है। ये खूबसूरत जानवर मुख्य रूप से कीड़े, छोटे कशेरुक और फल खाते हैं। हालांकि Striped Civet को मनुष्यों के लिए कोई महत्वपूर्ण खतरा उत्पन्न करने के लिए नहीं जाना जाता है, लेकिन जंगल में इन स्तनधारियों के संपर्क में आते समय सावधानी बरतनी बेहद आवश्यक है। Malagasy giant jumping rat. Malagasy giant jumping rat, जिसे हाइपोजियोमिस एंटीमेना के नाम से भी जाना जाता है, ये Madagascar की मूल निवासी एक अनोखी और आकर्षक कूदने वाली प्रजाति है। ये चूहे अपनी उल्लेखनीय कूदने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं, जिसका उपयोग ये जंगलों की घनी झाड़ियों के बीच कुशलतापूर्वक चलने के लिए करते हैं। 18 इंच के इस प्राणी का वजन करीब 1 किलो तक होता है। इन चूहों में फर का एक घना, मुलायम और मोटा कोट होता है जो आमतौर पर भूरे रंग का होता है और इनका पेट सफेद होता है। ये मुख्य रूप से रात के समय में बाहर निकलते हैं। Malagasy Giant Jumping Rat शाकाहारी होते हैं और अक्सर पत्ते, फल, बीज और फूल खाते हैं। इन चूहों की सबसे विशिष्ट विशेषताओं में इनके लंबे पिछले पैर होते हैं जो इन्हें अपनी असाधारण छलांग लगाने में मदद करते हैं। ये चूहे Madagascar की अद्वितीय जैव विविधता का एक मनोरम हिस्सा है, लेकिन दुर्भाग्य से ये विलुप्ति के कगार पर हैं और IUCN ने इन्हें रेड लिस्ट में शामिल कर दिया है।
Panther chameleon. Panther chameleon Madagascar का मूल निवासी है। इनकी सबसे खास विशेषताओं में से एक इनकी रंग बदलने की क्षमता है। नर अधिक चमकीले रंग के होते हैं, जिनमें अक्सर जटिल पैटर्न के साथ नीले, हरे, लाल और पीले रंग सहित कई प्रकार के रंग दिखाई देते हैं। इनकी लंबाई लगभग 20 इंच होती है। ये जंगल में लगभग 7 साल तक जीवित रहते हैं। ये अपना अधिकांश समय पेड़ों पर बिताते हैं। ये अपनी दोनों आंखों को एक साथ अलग अलग दिशा में घुमा सकते हैं, जिसके कारण ये 360 डिग्री में देख सकते हैं। इससे इन्हें शिकारियों और शिकार का पता लगाने में मदद मिलती है। इनकी जीभ इनके शरीर की लंबाई की 2 गुनी होती है। Panther Chameleon तेजी से और बड़ी सटीकता के साथ रंग बदल सकते हैं। इनका रंग प्रकाश, तापमान और यहाँ तक कि इनके मूड जैसे पर्यावरणीय कारकों से प्रभावित होता है। Nile monitor lizard. Nile monitor lizard Madagascar की मूल निवासी नहीं है। Madagascar में मॉनिटर लिजार्ड की अपनी मूल प्रजातियां पाई जाती है। ये सबसे बड़ी छिपकली प्रजातियों में से एक है, जो 7 फीट या उससे अधिक की लंबाई की हो सकती है। नील मॉनिटर्स मांसाहारी और मौका परस्त होते हैं। ये मछली, पक्षी, अंडे और छोटे स्तनधारियों का शिकार करते हैं। ये छिपकलियां सक्रिय शिकारी होती है। शिकार करने के लिए अपने मजबूत पंजे, तीव्र इंद्रियों और गति का उपयोग करती है। इनके पास शक्तिशाली जबड़े और तेज दांत होते हैं, जो इन्हें शिकार करने में मदद करते हैं। ये बहुत अच्छे तैराक और बेहद बुद्धिमान होते हैं। Reduviid bug. Reduviid bug, जिसे एसेसिन बग के नाम से भी जाना जाता है, जिसका हिंदी में मतलब होता है हत्यारा। ये Madagascar सहित दुनिया भर में पाया जाने वाले कीड़ों का एक विविध परिवार है। ये अपनी शिकारी प्रवृत्ति और अन्य कीड़ों को खाने के लिए जाने जाते हैं। Reduviid Bug की कुछ प्रजातियां चगास रोग फैलाती है। इस रोग के भारत में हर साल 5000 मरीज पाए जाते हैं। इसके अलावा ये बीमारी मध्य और दक्षिण अमेरिका में लाखों लोगों को प्रभावित करती है। Madagascar में ये कीड़े विभिन्न आवासों में रहते हैं। इनके काटने से भयानक दर्द होता है। ये अपने शिकार पर घात लगाकर हमला करते हैं। हालांकि इन्हें किसानों के मित्र के रूप में भी जाना जाता है। ये फसलों में लगने वाले कीड़ों का शिकार करते हैं और प्राकृतिक कीट नियंत्रण का काम करती है। Leaf tailed gecko. Uroplatus fantasticus छिपकली की एक प्रजाति है, जिसे आमतौर पर leaf tailed gecko के नाम से जाना जाता है। Madagascar में पाया जाने वाला ये छिपकली द्वीप के घने जंगलों में निवास करता है। ये अपने अविश्वसनीय छलावरण के लिए प्रसिद्ध है, जो अपने चपटे शरीर, पत्ती के आकार की पूंछ और धब्बेदार त्वचा के साथ एक मरे हुए पत्ते जैसा दिखाई देता है। यह छिपकली मुख्य रूप से रात के दौरान सक्रिय होती है और अपना दिन पत्तियों या शाखाओं के बीच छिपकर बिताती है। ये मुख्य रूप से कीट भक्षी होती है और विभिन्न प्रकार के छोटे जीवों को खाती है। Scorpions.
Madagascar विभिन्न प्रकार की बिच्छू प्रजातियों का घर है। इस द्वीप पर लगभग 50 प्रकार के बिच्छुओं की पहचान की गई है। ये बिच्छू आकार और व्यवहार में भिन्न होते हैं और आमतौर पर जंगलों, गुफाओं या शुष्क क्षेत्रों में रहते हैं। ये द्वीप के पारिस्थितिक तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये रात में शिकार करने वाले शिकारी होते हैं और कीड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं, जबकि कुछ प्रजातियों में जहर होता है जो भयानक दर्द का कारण बन सकता है। Langaha madagascariensis। Langaha madagascariensis, जिसे आमतौर पर Madagascar लीफ नोज्ड स्नेक के नाम से जाना जाता है, ये Madagascar की मूल निवासी एक आकर्षक प्रजाति है। लंबे पतले शरीर और इनके थूथन पर एक नुकीले पत्ते के आकार के प्रक्षेपण के साथ इन सांपों की एक अनूठी उपस्थिति होती है। इनका कलर बिल्कुल पत्तियों के जैसा होता है, जिसके कारण इन्हें छलावरण में महारत हासिल होती है। ये मुख्य रूप से Madagascar के जंगलों और झाड़ियों में निवास करते हैं। ये सांप रात के शिकारी होते हैं जो छिपकलियों और मेंढकों जैसे छोटे जीवों का शिकार करते हैं। हालांकि ये विषैले नहीं होते हैं। इनके पास एक विशेष कला होती है। ये हवा चलने पर पेड़ों पर पत्तियों की गति की नकल करते हैं। ऐसे में अचानक देखकर पहचान पाना कि ये पत्ती है या सांप बेहद मुश्किल है। Pelican spider. Pelican spider, जिसे वैज्ञानिक रूप से आर्काइडे के नाम से जाना जाता है, Madagascar में पाया जाने वाला एक आकर्षक जीव है। इनका ऐसा नाम इनकी लंबी चोंच जैसी गर्दन और अद्वितीय शिकार तकनीक के कारण रखा गया है। इन मकड़ियों के शरीर और पैर लंबे होते हैं। हालांकि ये है तो मकड़ी, लेकिन ये जाल नहीं बुनते हैं, बल्कि घात लगाकर हमला करने वाले शिकारी होते हैं जो अन्य मकड़ियों का शिकार करते हैं। ये अपने शिकार को पकड़ने के लिए तेजी से हमला करते हैं। Poison dart frogs. Poison dart frog Madagascar के अलावा मध्य और दक्षिण अमेरिका में पाए जाने वाले चमकीले रंग के मेंढकों का एक समूह है। पॉइजन डार्ट फ्रॉग की पूरी दुनिया में 170 से अधिक ज्ञात प्रजातियां पाई जाती है, जो आकार, रंग और जहर के स्तर पर भिन्न होती है। सबसे लोकप्रिय प्रजातियों में से कुछ में golden poison dart frog, blue poison dart frog, strawberry poison dart frog शामिल है। ये जीवंत रंग और जटिल पैटर्न प्रदर्शित करते हैं। ये रंग चमकीले लाल, पीले, नारंगी, नीले, हरे से लेकर काले तक हो सकते हैं। अगर इन जहरीले मेंढकों के बारे में आपको और जानकारी चाहिए तो इस पर हमने एक फुल डेडिकेटेड वीडियो बनाई है जो आपको आई बटन पर मिल जाएगी। इसे देखने के बाद उस वीडियो को जरूर देखिए। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इनमें से कौन सा जीव आपको सबसे ज़्यादा खतरनाक और आकर्षक लगा, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। और ऐसी ही प्रकृति से जुड़ी अनोखी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Wild Glows को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे इस वीडियो को देखिए।